Welcome back friend, दोस्तों नमस्कार। इस वीडियो हम लोग देखने वाले स्पेशल SSC GD 2022 cut off कितनी जा सकती है। आप सभी का एग्जाम चल रहा है मेरे भाई। इस वीडियो हम लोग देखने वाले हैं कितनी सीट है, कितने बच्चे एग्जाम दे रहे हैं, आपका कंपटीशन कितना होगा और पेट में कट ऑफ कितनी जा सकती है फिजिकल के लिए और फाइनल कट ऑफ कितनी जा सकती है ऑल इंडिया। ठीक है, ऑल इंडिया मतलब कि राज्य प्लस यूटी हम लोग देखने वाले, पूरा ए टू जेड लाइन पे बने रहना, पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। कितना कंपटीशन है, कितने बच्चों का सिलेक्शन होने वाला है, देखने के बाद वीडियो पूरा का पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। अभी तक यहाँ देखिए बयालीस शिफ्ट का एग्जाम जो है समाप्त हो चुका है। हम लोग देखने वाले हैं, पूरा देख लिए, एनालिसिस कर चुका हूँ कैसे पेपर आ रहा है, किस टाइप का आ रहा है, कितने बच्चे एग्जाम छोड़ रहे हैं और कितने बच्चे एग्जाम दे रहे हैं न्यूज़पेपर के हिसाब से, क्योंकि आप सभी को पता है ऑफिशियल आता है। तो मेरे भाई देख चुका हूँ, यहाँ पे देख लीजिए, सबको सारी चीज़ आपको दिखाने वाले हैं। यहाँ पे देखो पूरा डाटा कलेक्ट करके आया हूँ, जल्दी से बताते हैं सारी चीज़, उसके बाद पूरा डाउट क्लियर कर देते हैं आपका। यहाँ देखिए, चलिए यहाँ से स्टार्ट करते हैं फटाफट। हम लोग देखने वाले कट ऑफ, ठीक है। सबसे पहले हम लोग यही देखेंगे कि भैया यहाँ पे देख लीजिए आप सभी का कितना फॉर्म पड़ा है टोटल। यहाँ पे देखो स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा SSC GD 2022-23 special cut off जो आप सबका चल रहा है। सीट कितनी है पैंतालीस हज़ार दो सौ चौरासी, जो कि बहुत ज़्यादा है। इसके पहले पच्चीस हज़ार सीट थी, फॉर्म पड़ा था इकहत्तर लाख, ठीक है। सीट इस बार ज़्यादा है पैंतालीस, फॉर्म पड़े हैं मात्र चौवन लाख, मतलब बहुत कम फॉर्म पड़ा है, कंपटीशन बहुत कम है इस बार, ठीक है। बढ़ने से पहले जितने भी कैंडिडेट वीडियो को देख रहे होंगे, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, ऑल बना होगा नोटिफिकेशन, उस पर जाके सेलेक्ट कर दीजिएगा, ताकि यहाँ पे जैसे वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। चलिए हम लोग देखते हैं फटाफट, वीडियो लेट नहीं करते हैं, ठीक है मेरे भाई। यहाँ पे देखो सीट कितनी है, आपको एक सीट मिलेगी कि नहीं, वीडियो देखने के बाद पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। क्योंकि ये वीडियो बनाए हूँ इसलिए क्योंकि हम प्रीवियस ईयर जो पेपर था और जो कटाफ थी उसको सारी चीज़ एनालिसिस कर चुका हूँ, एक वीडियो ऑलरेडी से अपलोड कर चुका हूँ। तो मेरे भाई ऐसे नहीं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। अगर वीडियो बनाना होता है SSC GD का तो बहुत पहले बना देते, क्योंकि इतने सारे शिफ्ट में एग्ज़ाम अभी ख़त्म हुआ है और 2018 भी देखा हूँ और 2021 का कटाफ भी देख चुका हूँ। सब कुछ देखने के बाद एक कटाफ बन रही है, तो भैया इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए कि ऐसे ही टेम्परेरी बना रहा हूँ, ठीक है। कटाफ बहुत ही एनालिसिस करके बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से बनाया हूँ, देखने के बाद मज़ा आ जाएगा। चलिए यहाँ पे देखो सीट है पैंतालीस हज़ार दो सौ चौरासी, टोटल फॉर्म अप्लाई हुए चौवन लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ अड़तीस इतने सीट के लिए, ठीक है। इसमें general, EWS, OBC, SC, ST, female. अब हम लोग देखते हैं कैटेगरी वाइज टोटल फॉर्म इतने अप्लाई हुए और कैटेगरी वाइज देख लेना। जनरल में टोटल फॉर्म पड़ा है आठ लाख छाछठ हज़ार छः सौ पचास ऑफिशियल, EWS तीन लाख दो हज़ार तीन सौ तैंतीस, OBC तेईस लाख इकहत्तर हज़ार छः सौ छः, सबसे ज़्यादा इन्हीं का फॉर्म पड़ा है। उसके बाद दूसरे नंबर पे एससी कैटेगरी ग्यारह लाख पंचानवे हज़ार एक सौ चौहत्तर ऑफिशियल है, ठीक है। एसटी फॉर्म पड़ा है छः लाख अस्सी हज़ार एक सौ पचहत्तर, ठीक मेरे भाई। इसी में उसके बाद एक सर्विसमैन छः हज़ार चार सौ चौरानवे फॉर्म पड़ा है इनका।
बाकी इसमें मेल और फीमेल सभी लोग इंक्लूड हैं, ठीक है। जो आपको ये डाटा दिख रहा होगा, जो आपको ये पूरा डाटा दिख रहा होगा, इसमें मेल और फीमेल दोनों लोग एक साथ इंक्लूड हैं। क्लियर हो गया होगा। हम लोग आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो आप सभी का एग्ज़ाम चल रहा है, तो यहाँ पे देख लीजिए कितने बच्चे एग्ज़ाम छोड़ रहे हैं और कितने बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं। इसके पहले जो पेपर हुआ था बासठ परसेंट, तिरसठ परसेंट, चौंसठ, पैंसठ परसेंट मात्र बच्चे एग्ज़ाम दिए थे, ठीक है। तो इस बार भी सेम वही है, साठ से पैंसठ परसेंट ओनली बच्चे एग्ज़ाम दे रहे, कम है, ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि पेपर के हिसाब से तो वही उनसठ, साठ, इकसठ, बासठ, तिरसठ, चौंसठ ऐसे ऐसे आ रहा है, ठीक है, राज्य वाइज। तो मेरे भाई पैंसठ से ज़्यादा डाकेगा ही नहीं, तो पैंसठ सबसे हाईएस्ट लिए हैं कि पैंसठ परसेंट बच्चे एग्ज़ाम देंगे, ठीक है, पैंसठ परसेंट बच्चे एग्ज़ाम देंगे। तो मेरे भाई देख लीजिए आगे क्या होगा। जब यहाँ पे देख लीजिए चौवन लाख पंद्रह हज़ार नौ सौ अड़तीस में पैंसठ परसेंट अगर बच्चे एग्ज़ाम देंगे तो ठीक है, तो कितने बच्चे एग्ज़ाम देंगे, पैंतीस लाख बीस हज़ार तीन सौ उनसठ बच्चे एग्ज़ाम देंगे, ठीक है। यही कंपटीशन रियल है, इतने में से नहीं, ये रियल है, क्योंकि जो बच्चे छोड़ दिए वो तो जाने दीजिए, जो बच्चे एग्ज़ाम दे चुके हैं उन्हीं का कंपटीशन है। तो पैंतीस लाख बीस हज़ार तीन सौ उनसठ बच्चे एग्ज़ाम देंगे पैंसठ परसेंट के हिसाब से, ठीक है। तो आगे बढ़ जाते हैं, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। इतने बच्चे एग्ज़ाम दिए, देन उसके बाद आप सबकी कट ऑफ आएगी, ठीक है, पीएसटी और PET के लिए, मतलब दौड़ के लिए और नाप तौल के लिए, ठीक मेरे भाई। अब यहाँ पे देख लीजिए एक सीट पे कितना कंपटीशन रहेगा। आप लोग का एग्ज़ाम समाप्त हो चुका है, इतने बच्चे पास होंगे, मात्र नौ बच्चों का कंपटीशन है जो बच्चे कट ऑफ में आएंगे, ठीक है। ओनली नौ बच्चों के लिए एक सीट के लिए जो सिलेक्ट हो जाएंगे दौड़ के लिए मात्र नौ बच्चों का कंपटीशन है, क्लियर। फिर उसके बाद दौड़ के लिए बात करते हैं। ऑफिशियल नोटिस में बोला गया कि आठ गुना बच्चों को हम पास कराएंगे, तो आठ गुना के हिसाब से तीन लाख बासठ हज़ार दो सौ छप्पन बच्चे हो रहे हैं, ठीक है। इतने बच्चे पास हो गए, अब इन्हीं की इतने बच्चों की दौड़ होगी। उसके बाद यहाँ पे देखो नब्बे हज़ार पाँच सौ चौंसठ बच्चों को पास कराएंगे डीबी प्लस मेडिकल के लिए, ठीक है। डीएमई प्लस डीबी के लिए इतने बच्चे पास होंगे नब्बे हज़ार पाँच सौ चौंसठ। अब जो बच्चे इसमें से दौड़ करेंगे, कुछ बच्चे पास हो जाएंगे और कुछ बच्चे यहाँ पे फेल हो जाएंगे, ठीक है। इसी में से जो बच्चे पास होंगे नब्बे हज़ार पाँच सौ चौंसठ बच्चों को पास कर लेंगे, ठीक है। इतने बच्चों को पास कराएंगे जिनका होगा डीबी प्लस डीएमई, मतलब डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन आपका होगा, ठीक है। इतने बच्चे पास होंगे ओनली इतने में से। ज़्यादा बच्चे इसमें पास कर गए, जैसे मान लीजिए तीन लाख बासठ हज़ार दौड़े, उसमें से ढाई लाख बच्चे पास हो गए, तो मेरे भाई देख लेना ढाई लाख बच्चे पास हुए मोटा मोटा, तो यहाँ पे देख लीजिए लेना कितना है, नब्बे हज़ार पाँच सौ चौंसठ बच्चों को ही लेना है, ठीक। तीन लाख बासठ हज़ार दो सौ छप्पन में मात्र नब्बे हज़ार पाँच सौ चौंसठ बच्चों को ही लेंगे, क्यों ना तीन लाख बच्चे पास हो जाएं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। ये लोग अंदर से आउट कर देंगे, मात्र अंदर से आउट मतलब आपको मेरिट नहीं शो करवाएंगे, ठीक है। वो लोग ऑटोमेटिक छांट देंगे आपको, जो बच्चे इसमें आ जाएंगे उनका सिलेक्शन हो जाएगा डीबी प्लस मेडिकल के लिए, फाइनल के लिए, ठीक है। इतने बच्चे, इतने में से इतने बच्चे जाएंगे एग्ज़ाम देने, मतलब कि आप सबका होगा मेडिकल, ठीक है। आगे बढ़ गए, उसके बाद यहाँ पे देखिए PET प्लस PST में पास होंगे बच्चे, आठ गुना भर्ती का देख लीजिए तीन लाख बासठ हज़ार दो सौ छप्पन। फिर उसके बाद आपका इतने बच्चे जब दौड़ लेंगे, देन उसके बाद अगर ज़्यादा बच्चे पास कराए जाएंगे तो अंदर से कुछ बच्चों को छांट के देन उसके बाद इतने बच्चों को कॉल किया जाएगा मेडिकल प्लस डीबी के लिए, मात्र दो गुना बच्चे को, ठीक है। उसके बाद क्या होगा आगे देखिए, जिसका बेसब्री से आप लोग इंतजार कर रहे थे, देख लीजिए आपके सामने पेश कर दिया हूँ। कंपटीशन कितना है, सीट कितनी थी, कितने बच्चे पास होंगे, ऑफिशियली सारी चीज़ें दिखा चुका हूँ, कितने बच्चे एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए कट ऑफ कितनी आपकी जाने वाली है 2023 में जब आपका रिजल्ट डिक्लेयर होगा एक महीने बाद। तो यहाँ पे देख लीजिए पेट की कट ऑफ कितनी जा रही होगी, स्क्रीन पे आपके शो कर रहा होगा, देख लीजिए। 160 नंबर का पेपर है, क्वेश्चन है टोटल 80, टाइम है आपके पास 60 मिनट। तो यहाँ पे देख लीजिए जो बच्चे बता रहे हैं आपको यूट्यूब में आप लोग देख रहे होंगे, कोई बता रहा है 75 कर लिए, कोई बता रहा है 77 कर लिए, कोई बता रहा है 80 कर लिए, कोई इस पर मत जाइए मेरे भाई, अपवाद है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, वो लोग कम होते हुए बहुत ही आराम से आ जाएंगे 55 पे, कोई दिक्कत नहीं। ऐसा हर एग्जाम में होता है, ऐसा यूपीएसआई में भी हुआ था, ऐसे न जाने कितने एग्जाम में होता है, बताते हैं ऐसे ऐसे इतना किए, पता चलता जब रिजल्ट आता है तो पता चला हमारा 55 ही सही है, ठीक है, तो उसको छोड़ दीजिए, इग्नोर करिए। 160 नंबर में कितना नंबर आपका बन रहा होगा तो मेरे भाई आपका पेट में सिलेक्शन होगा। उसके बाद फाइनल कट ऑफ कितनी बढ़ेगी जब आपको एक पोस्ट मिलेगी। तो यहाँ पे देख लीजिए उत्तर प्रदेश राज्य और हरियाणा राज्य, यहाँ पे देख लीजिए डेंजर राज्य, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान, यूटी, यहाँ पे देख लीजिए दिल्ली लिया हूँ, और उत्तराखंड, बिहार, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, टोटल यहाँ पे देख लीजिए 11 राज्य और यूटी लिया हूँ, ठीक है। इतने राज्य के जो मेल फीमेल है कटाप, इनकी इतनी जा सकती है, स्क्रीन पे आपको शो कर रहा होगा, यहाँ पे देख लीजिए, देख लीजिए इतनी ही कटाप आपकी जाएगी, क्योंकि इस बार सीट ज़्यादा है, माइनस मार्किंग भी है और नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा इस बार बच्चों को बहुत ज़्यादा मिलेगा, कटाप इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। यहाँ पे देखो जनरल में आपकी कटाप जाएगी पंचानवे से 100, ठीक है, यहाँ पे देख लेना ए राज्य वाले कैंडिडेट का। अभी नीचे वाले दिखाते हैं, इतने राज्य के बच्चों की कटाप ए जाएगी, स्क्रीन पे आपको शो कर रहा होगा। जनरल में यहाँ देख लेना पंचानवे से 100 जाएगी, नंबर है, ठीक है, 160 में से, ठीक है। ई डब्ल्यू एस का 90 से पंचानवे बच्चे पास कर रहे हैं फिजिकल के लिए, ये बच्चे पास होंगे फिजिकल के लिए, ठीक है। जब आपकी इतनी कटाप बन रही होगी तो फिर आप लोग फिजिकल में जाओगे। ई डब्ल्यू एस का 90 से पंचानवे, ओ बी सी की बात करते हैं तो 85 से 90, एस सी की बात करते हैं 80 से 85, एस टी की बात करते हैं 70 से 75 आपका आ रहा होगा 160 में से आपका सिलेक्शन हो जाएगा पेट के लिए, फिजिकल के लिए, नापतौल के लिए हो जाएगा। फीमेल में 75 से 80 ये राज्य वाली, ठीक है। उसके बाद नीचे देखिए अदर स्टेट, अदर स्टेट की बात करते हैं, यहाँ पे देख लीजिए बहुत ही कम होगा, सरप्राइज होगा, ठीक है, इससे भी कम रहेगा। यहाँ देखो other state plus UT cut off बहुत बहुत ज़्यादा कम जाएगी, आप लोग सोचे भी नहीं होंगे, ऐसा हर साल होता है, ठीक है, जब जब भर्ती आती है सेम ऐसा ही होता है। तो वेरी वेरी लो, 33% लेके मोर देन 40% से ज़्यादा कतई नहीं जाएगी, किसी भी हालत में नहीं जाएगी। 52 का आपका कटाप आ रहा होगा 160 में, 50 से 52 नंबर, और 64 से हाईएस्ट अदर राज्य वाले होंगे जो छोड़ दिया हूँ, ठीक है, 64 से 70 आ रहा होगा तो मेरे भाई आप लोग पेट में आपका सिलेक्शन हो जाएगा, नाप तौल प्लस दौड़ के लिए आप लोग जाओगे।
अब यहाँ पे देख लीजिए फाइनल कट ऑफ, देख लेना फाइनल कट ऑफ कितनी आपकी बढ़ सकती है। कट ऑफ आपको दिखा चुका हूँ पेट के लिए, अब फाइनल कट ऑफ देखिए कितनी बढ़ सकती है। फाइनल कट ऑफ तीन से चार नंबर या फिर पाँच नंबर तक बढ़ेगी। पहले तो छः सात नंबर आठ नंबर तक बढ़ जाती थी, लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा। तीन से पाँच नंबर आपका बढ़ रहा होगा। कट ऑफ जो दिखाया हूँ सिलेक्शन आपका हो जाएगा, एकदम निश्चिंत रहिए, बहुत ही आराम से एक सिलेक्शन होगा, एक पोस्ट आपको मिल जाएगी। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश, राजस्थान, यूटी दिल्ली, उत्तराखंड, बिहार, झारखंड, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, टोटल ग्यारह राज्य। ये दिख रहा होगा, इतने बच्चों की कटाफ बढ़ेगी तीन से पाँच नंबर। अदर स्टेट देखिए, अदर स्टेट की कटाफ बताते मेरे भाई, तो यहाँ पे देख लीजिए पॉइंट फाइव, ठीक है, आधा नंबर से लेके डेढ़ नंबर तक आपकी फाइनल कटाफ बढ़ेगी, जो अभी आपको दिखाया हूँ यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। इसके हिसाब से, इसके हिसाब से देख लेना, जीरो पॉइंट फाइव से डेढ़ नंबर तक आपकी कटाफ बढ़ेगी फाइनल, दो नंबर तक होगा तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपको ऑफिशियली एक पोस्ट सेंट्रल की एक जॉब मिल जाएगी। यहाँ पे देखो जो खतरनाक राज्य हैं इतनी कटाफ बढ़ सकती है, ठीक है, ऊपर जो दिख रहा होगा। बाकी जो नॉर्मल राज्य हैं इतनी कटाफ बढ़ेगी, आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, एक पोस्ट आपको मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ पे देख लेना, आपको दिखा चुका हूँ कटाफ, ये है फिजिकल की कटाफ, और यहाँ पे देख लेना इतने में से आपका कुछ नंबर ज़्यादा होगा, पाँच नंबर, तो भैया आपका सिलेक्शन होने वाला है। एक पोस्ट आपको इस बार बहुत ही आराम से मिल जाएगी और नॉर्मलाइजेशन में आपको ज़बरदस्त फ़ायदा होने वाला है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू, धन्यवाद। एक वीडियो और आने वाली स्पेशल।